Hello दोस्तों, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस video में हम सीखने वाले हैं, अगर आप Kuwait देश में रह रहे हैं और आपके अगेंस्ट किसी तरह का केस हो चुका है, पुलिस केस, और आप देखना चाहते हैं जो आपका पुलिस केस का status क्या है, तो आप बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि आपके ऊपर किसी तरह का Case file है या नहीं है। तो आप बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से चेक कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, हम सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव video आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूं। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, सीखते हैं।
Hello दोस्तों, अब हम आगे मोबाइल स्क्रीन की तरफ। तो सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे या गूगल ब्राउज़र। तो यहाँ आप देख सकते हैं गूगल, तो हम सिंपली गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं गूगल ब्राउज़र सर्च बार, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे और सिंपली आपने गूगल ब्राउज़र सर्च बार में M O I Kuwait case file लिख करके सर्च कर लेंगे। जैसे मैं लिख रहा हूँ M O I Kuwait case, आप नीचे देख सकते हैं दोस्तों M O I Kuwait case file, तो ये लिख करके गूगल ब्राउज़र में आप सर्च कर लेंगे। सर्च करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे वेबसाइट देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले नंबर नहीं दोस्तों, दूसरे नंबर पे आप देख सकते हैं general directorate of resident ministry of interior Kuwait. तो ये Kuwait का ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों Case file check करने का। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप चाहें तो वहाँ से जाके डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। तो चले चलते हैं, इसे हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ा सा स्क्रॉल अप करेंगे दोस्तों, अप करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Case file inquiry. अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं आ रहा है दोस्तों तो सिंपली ऊपर पे एक लोगो देख सकते हैं राउंड राउंड और बॉक्स, तो सिंपली आप इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों नेशनल नंबर और यहाँ बॉक्स, तो सिंपली इस बॉक्स पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप अपना नेशनल नंबर लिख लेंगे। नेशनल नंबर आपको पता होगा दोस्तों, जो आपका रेफरेंस नंबर होता है उसी को नेशनल नंबर भी कहते हैं और रेफरेंस नंबर भी कहते हैं। अगर आपको पता नहीं है दोस्तों कि किस तरह रेफरेंस नंबर पता किया जाता है तो उसके ऊपर मैं पहले से एक video बना रखा हूं दोस्तों, उस video का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। आप वो video देख करके बहुत इजी, बहुत आसान तरीके से आप अपना सिविल आईडी कार्ड का रेफरेंस नंबर चेक कर सकते हैं और पता कर सकते हैं। तो चले चलते हैं दोस्तों, हम अपना नेशनल नंबर लिख लेते हैं। नेशनल नंबर लिखने के बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं इंक्वायरी, तो सिंपली आप इंक्वायरी पे क्लिक कर लेंगे। इंक्वायरी पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा रिजल्ट आ चुका है। जैसे यहाँ देख सकते हैं नो केस इन्फॉर्मेशन फाउंड, तो अभी हमारे पास किसी तरह का Case file नहीं है दोस्तों। अगर आपके पास किसी तरह का Case file नहीं होगा दोस्तों तो यहाँ पे लिख करके आएगा नो केस इन्फॉर्मेशन फाउंड। अगर आपके पास किसी तरह का Case file होगा, पुलिस फाइल होगा, ट्रैफिक Case file होगा, तो यहाँ पे पूरी स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से आप अपना police case file check कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों कि police file case status check करना सीख लिए। किसी तरह का डाउट है दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.